नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कौन सा रत्न पहने, आप कौन सी धातु पहने, तो इन्हीं दोनों विषयों पर आज हम चर्चा करेंगे। बहुत सारे लोगों का प्रश्न होता है कि हम अपनी राशि के लिए कौन सा रत्न पहने, कौन सी धातु पहने या फिर इसके लिए क्या करें। देखिए दोस्तों, हर रत्न अपना अपना इम्पैक्ट छोड़ता है, सभी रत्न अपना अपना प्रभाव रखते हैं। चाहे आप रूबी पहने, चाहे आप हीरा पहने, मोती पहने, जो भी रत्न आप पहनना चाहते हैं वो हर एक रत्न अपना इम्पैक्ट जरूर छोड़ता है, क्योंकि हर रत्न हर धातु पर अपने ग्रह का एक आधिपत्य होता है। मान लीजिए कि सूर्य अस्त है और शुक्र अस्त है और आपने वो धातु पहन रखा है जो शुक्र को नेगेटिव करता है, तो फ्लैक्चुएट बात ये होती है कि हमने जो भी धातु पहन रखा है, ग्रहों की जो स्थिति होती है उस पर वह अपना प्रभाव छोड़ता है। अब वो कितने रत्ती का है ये भी एक बहुत बड़ी बात है। दोस्तों, रत्न ज्योतिष अपने आप में एक बहुत बड़ा shastra है, लेकिन मैं एक काम आदमी, सामान्य आदमी को यही सलाह दूंगी कि कोई भी रत्न, कोई भी धातु पहनने से बचिए आप, क्योंकि समय की अनिश्चितताएं हमेशा बनी रहती हैं। कब क्या किस विषय को लेकर आ जाए ये हम नहीं जानते, इसलिए रत्न और धातु दोनों आप पहनने से जितना बचेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। और अगर आप पहनना चाहते हैं तो उसका इम्पैक्ट याद रखें कि जब भी आपके लिए सब कुछ अच्छा चल रहा है लेकिन एकदम से ऊपर नीचे हो रहा है, आपके हालात सामान्य चल रहे थे तो एकदम से अस्थिरता आ जाती है, तो जो भी आपने रत्न और धातु पहना है वो एक बार जरूर उतार दें। आधा दिन उतार कर रखें, यदि आपको फायदा हो तो आप उसको कंटिन्यू करें। ये करके आप जरूर देखें, क्योंकि बहुत से लोगों को पॉजिटिव रिजल्ट मिलते हैं और बहुत से लोगों को नेगेटिव रिजल्ट मिलते हैं, लेकिन लोगों को पॉजिटिव रिजल्ट ज्यादा मिलते हैं। और अंत में आपको फिर से एक बार यही बताना चाहूंगी कि कोई भी रत्न, कोई भी धातु पहनने से आप जितना हो सके बचें। आप जितना बचेंगे उतना ही आपके लिए पॉजिटिव रहेगा, सामान्य रहेगा और बहुत अच्छा रहेगा। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।